Good evening students, इस वाले वीडियो में मैं cover करना चाहता हूँ वाले chapters जो physics में consistently जादा weightage के साथ आ रहे हैं NEET exam के अंदर और यह analysis based है, पाँच papers जो NEET 2022 और NEET 2023 में आया है, अब आप कहेंगे पाँच कौन से है, 22 में एक normal paper हुआ था है, एक abroad में आया था और एक गंगानगर में आया था, 23 में एक normal paper हुआ और साथ में मनीपूर में क्योंकि वाइलेंच चल रही थी, तो एक paper separately मनीपूर के लिए भी यह आ गया, ठीक है, अब क्या है, पहली चीज़े, chapter कौन से हैं यह भी देख लेते हैं, अब इसका मतलब यह नहीं है कि आप बाकी chapters नहीं पढ़ेंगे, नीट का exam, इस type का exam नहीं है कि आप chapter छोड़के जा सकें, तो सबसे पहले देख लेते हैं, कि कौन से 10 chapters हैं और बाकी chapters की क्या strategy होगी, उसको भी जड़ा समझ लेते हैं, तो देखिए, और यह वाला PDF नीट प्रैप के टेलिग्राम चैनल पे अवेलेबल है, टेलिग्राम चैनल का link वीडियो के description में, आप जाके अपने reference के लिए इसे अपने पास रख सकते हैं, मैंने आपको बायो पहले cover कर दि एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यहां तक, इलेक्ट्रोस्टाटिक पोटेंचल इन के पैसिटेंस था, ठीक है, और, यह, यहां तक रख लेते हैं, तो काउंट करते हैं, देखिए, तो आपके टोटल चैप्टर है, तो यहां पे हमने दस चैप्टर लिया है, आउट अफ टोटल 28 चैप्टर, 14, 11th में, 14, 12th में, 23 का देखते हैं, 4, 5, 9, 3, 12, 3, 15, 12, 17, 13, 20, 21, 23, 24, 26, चलो, यहां पे देखता है, 5, 2, 7, 8, 9, 3, 12, 12, 14, 15, 13, 20, तीन, चार, 7, 2, 9, 10, 11, 13, 14, 12, 16, 18, 12, 20, 23, 23, इस में देखते हैं, दो, तीन, पांट, तीन, आथ, नो, दस, चार, 14, 12, 16, 17, 19, 19 और 3 22 तीन चाह साथ चाह 11 यह से शह 0 है 13 दो 15 तीन चाह साथ चाह 11 दो 13 तीन 16 दो 18 दो 20 22 और 24 26 तो आप एक बार देख सकते हैं कि एक लेवल आफ कंसिस्टेंसी है ऐसा नहीं कि किसी साल जादा है और यहां पर मानीपूर में बहुत जादा दिखाई दे रहे हैं पर 20 क्वेश्चन से तो ज़्यादा आई रहे हैं तो आप यह सोचिए कि 10 चैप्टर आउट अफ 38 करीब 35 परसेंट होता है और उसमें से करीब आपके हर बार 40 से 45 परसेंट अप टू 50 परसेंट क्वेश्चन्स आ रहे हैं ठीक हैं आप इसके अंदर यह वाले चैप्टर्स और एड़ कर लें यह वाले चैप्टर्स और एड़ कर लें एक दो तीन चार पांच छे साथ यानि यह 17 चैप्टर कर लें तो आपको समझवाएगा कि almost सारा पेपर कवर हो गया आप देखें नीचे आ जाईए इसके ठीक है एक जो चीज में आपको बताना चाहता हूँ वो यह है कि आप कई बार अटक जाते हो कि सर चैप्टर समझ में नहीं आरा करूं क्या देखें आप मैंसे बहुत सारे लोग को waves में problem होती है oscillations में problem होती है mechanical properties of fluids कहीं पे होगा है ना कहां पे है solids है thermal properties of matter है ठीक है wave optics में तकलीफ होती है ठीक है rotational motion परिशान मत होगे आगे बढ़े जाईए अपनी तयारी को डर के अंदर मत रखे कोई बात नहीं यदि आप से कोई चैप्टर बहुत अच्छे तरीके से नहीं हो रहे है आप जित्ता कर सकते हैं तयारी करके चले जाईए और बाद में यदि यह ऐसा होता है कि आपका यह वाले चैप्टर का खराब हुआ नहीं हुआ अच्छा कोई बात नहीं जनली स्विकिंग देख लीजए ऐसा नहीं है कि यह जो चैप्टर से हैं इनसे बहुत सारे questions आ रहे हैं ठीक है तो मैं आपको यह बताना चाहता था कि NEET का exam ऐसा नहीं है कि आप कोई question छोड़के जा सकें यह मैंने पहले भी बार-बार बोला है पर इन वाले chapters का especially ध्यान रखना है यह जो उपर आले chapter हैं इनका especially ध्यान रखना है आप imagine करिए बहुत सारे लोग AC को properly नहीं पढ़ते और AC से continuously question आ रहे है देखे रे optics current electricity दिखाई देगा आपको यहा नंबर है ठीक है magic नंबर का मतलब क्या है आपको बायो में 340 score करना है आपको chemistry में 140 physics में 140 इस सब का total हो जाता है 620 जो safe score है नीट में government college नीट के थ्रू government college देने के लिए ठीक है अब 140 के दो मतलब है एक तो यह है कि 140 अराम से नियागा मेहनत करनी पड़ेगी पर दूसरा उसका मतलब यह है जब आपके 140 आ रहे 180 में से यहने आपने सारे question attempt किये तो 8 questions wrong होगा ठीक है ध्यान से सुनियेगा मेरी बात यहाँ पर आप कई बार बहुत frustrated होते हैं कई बार आप कहते हो आपसे हो नहीं रहा जबकि 8 questions गलत होने पे भी हम 140 पर पहुंच जाएंगे ठीक है तो आपको हर question सही नहीं करना है government college में पहुंच रहे के लिए जब हम बोलते है 620 out of 720 याने 100 marks आपके wrong है है ना इसका मतलब यह कितने question wrong हुए 20 question wrong हुए ठीक है तो इस नजरिये से समझने की कोशिश करिए किसी chapter पे अटकने की ज़रुत नहीं है यदि आपको problem हो रही है physics के किसी chapter में बायो के किसी chapter में chemistry के किसी chapter में अपनी रफतार को slow मत करिया आगे बढ़े जाए और एक point आपको मिलेगा जब आपको आप उसको जाके attack कर लें आप यदि एक दो chapter छोड़के भी चल गए नीट exam में यह देखिए 20 question गलत होंगे तो भी आपका government college में हो जाएगा पर आपको अपना confidence बनाए रखना है आपको कुछ से continuously बोलना है rocket science नहीं है मैं कर सकता हूँ लगे रहता हूँ इस वाले chapter को अभी नहीं करता बाद में कर लूँगा और आगे बढ़े जाएए जैसे जैसे आप जाधा से जाधा chapter किये जाएंगे आपका confidence build up होता जाएगा तो fully guys आपको ये बाद मेरी समझ में आ गई होगी मैंने इस वीडियो में दो चीज़े cover करने की कोशिश किये एक तो मैंने ये चीज़ cover किये कि कौन से chapters past year एकिस बाइसों तेईस को देखा जाए तो उसके basis दे कौन से chapters लग रहे हैं जिन में से जाधा question आ रहे हैं physics में अब इसका मतलब ये नहीं है कि अगले साल भी ऐसा ही होगा पर इसका मतलब ये जरूर है कि इन chapters को ध्यान रखना इनको ignore नहीं करना दूसरी चीज़ मैं ये कह रहा हूँ कि दिया आप किसी chapter पैटक जा रहे हैं for example अदित्य संजय गुपता दी ग्रेट अदित्य संजय गु और भाई इस ओके आपको मौका मिलेगा अभी रुकिये मत चैप्टर को साइड में रखे आगे बढ़े जाए ये दूसरी सीख रही इस वाले वीडियो की ये जो PDF मैंने आपको दिखाया नीट्राइब के टेलिग्राम चैनल पे अवेलेबल है आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं अपने रेफ्रेंस के लिए लग सकते हैं और मुझे प्रामिस करिए बेमतलम में टेंशन नहीं लेंगे आगे बढ़े जाएंगे अपना जो टाइम टेबल है उसके इसाब से हर दो ह कि चालू हो रहे हैं जिसके बारे में मैं अल्रेड़ी आपको बता हैं ओ I dough C के बारे में इस चैप्तर के अंदर इस वाली वीडियो में मैंने आपको बताया Chemistry पायो न को वीडियो है उनका वीडियो के डिसक्रिपशन में ठीक है बच्चो